हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको realme x7 max के Realme UI 2.0 के जुलाई मंथ के न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट के चेंज लॉग के बारे में बताऊंगा और यह अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर Realme वालों ने अपने realme x7 max के अंदर Realme UI 2.0 का जुलाई मंथ का न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रोल आउट करना चालू कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे realme x7 max का मॉडल नंबर RMX3031 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है a.16 है और इस अपडेट का जो साइज है आठ सौ छियासी एम बी का है और ये ऑफिशियल अपडेट है दोस्तों और इसका रोल आउट डेट जो है 8/7/2021 का है। तो ये था दोस्तों realme x7 max का बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की। तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर फिफ्थ जून 2021 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये जुलाई मंथ का अपडेट है, लेकिन जून मंथ का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर दोस्तों dynamic ram expansion features को ऐड कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये ram expansion features जो है Realme वालों ने इस बार ऐड करना चालू कर दिया है। इस फीचर्स के द्वारा दोस्तों आप अपने रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं two G B, three G B, five G B ऐसे करके। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आप कुछ इस टाइप से रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं, जिसके थ्रू दोस्तों आपको बहुत ही स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा और बहुत ही फास्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर सिस्टम के परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज किया है और उसके पूरे स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर कुछ कुछ सिचुएशन में पावर कंज्यूम ज्यादा होता था तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर रिड्यूस करके अच्छा कर दिया है, जिससे कि अब बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है पावर कंजम्पशन के अंदर और बैटरी लाइफ में। इसके अलावा दोस्तों बात करें अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर ही यहाँ पर दोस्तों थर्ड पार्टी ऐप्स जो है ऑटोमेटिक लॉन्च हो जाता था, ओपन हो जाता था अगर आप डीप क्लीन फीचर्स को यूज करते थे तो, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक्सीडेंटली या फिर ऑटोमेटिकली आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो रिस्ट्रिक्टेड करना है या हो गया है करके नोटिफिकेशन शो होता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है।
इसके अलावा दोस्तों बात करें अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों नेटवर्क को और भी अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है, जिससे कि यूजर को और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है नेटवर्क के अंदर। इसके अलावा दोस्तों बात करें अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर यहाँ पर दोस्तों अगर आप रियर कैमरा यूज करते हैं आउटडोर में तो उस टाइम पर शार्पनेस का प्रॉब्लम होता था, फोटो जो है क्लियर नहीं आता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू ऑप्टिमाइज करके अच्छा कर दिया है, जिससे कि अब बेटर फोटो देखने को मिलता है दोस्तों इस अपडेट के बाद। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर अगर आप फोटो या वीडियो शूटिंग वगैरह करते हैं तो उस टाइम पर फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था, फ्लिकर प्रॉब्लम होता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। तो ये था दोस्तों realme x7 max का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए दोस्तों, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट जो है आपको मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।